नमस्कार, चुनावी रण 2024 में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रतीक श्रीवास्तव। वैसे तो पूरे देश में 4 जून को मतगणना होगी और उस दिन लोकसभा चुनावों के परिणाम सबके सामने आएंगे, लेकिन Indore एक ऐसा संसदीय क्षेत्र है जहां मतगणना के पहले ही चुनाव परिणाम सुनिश्चित है और 100 टका सुनिश्चित है। वह परिणाम यह है कि Indore के मौजूदा सांसद Shankar Lalwani एक बार फिर से बहुत बड़े अंतर से चुनाव जीतकर लोकसभा में जाने वाले हैं। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उनके सामने जो Congress के उम्मीदवार थे उन्होंने नाम वापस ले लिया। वैसे भी Indore भाजपा का गढ़ है और ये तय था कि यदि Congress का उम्मीदवार नाम वापस नहीं भी लेता तो भी Shankar Lalwani रिकॉर्ड मतों से जीतने वाले थे। लेकिन Shankar Lalwani मुकद्दर का सिकंदर है। पहले उन्हें टिकट मिला और फिर Congress ने एक बहुत ही अपरिचित सा, अनजाना सा एक नया नाम उनके सामने खड़ा किया। उनके नाम की घोषणा होते ही लोग ये कयास लगाने लगे थे कि शंकर भाई कितने वोटों से जीतेंगे। बहस इस बात पर नहीं होती थी कि कौन चुनाव जीतेगा, बहस इस बात पर होती थी कि शंकर जी की जीत का अंतर क्या रहने वाला है। जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ा, Congress के उम्मीदवार ने अपना नाम वापस ले लिया और फिर चर्चा ये होने लगी कि क्या Shankar Lalwani देश में सर्वाधिक मतों से चुनाव जीतेंगे। आइए उनसे चर्चा करते हैं Shankar Lalwani से। वैसे तो उन्हें shivraj singh chouhan ओवरब्रिज मैन कहते हैं, बहुत सारे विकास कार्य उन्होंने करवाए हैं और पिछली बार भी वो रिकॉर्ड प्रतिशत वोट पाकर उन्होंने देश में अपना नाम बनाया था और इस बार तो निश्चित रूप से वे एक रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं। शंकर भाई, आपका बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
शंकर जी, क्या अनुमान लगाया जाए, पंद्रह लाख साठ हज़ार के करीब वोटिंग हुई है और Congress ने कहा है नोटा, और आपकी पार्टी ने भी बहुत प्रयास किए। शुरू में तो ऐसा लग रहा था कि क्या करना, वोट डाल के शंकर भाई जीत ही रहे, लेकिन बाद में हाईकमान की तरफ से जब ये कहा गया कि वोट अच्छे गिरना चाहिए, नरेंद्र मोदी जी ने जब ये सवाल किया तो उसके बाद पार्टी भिड़ी और बहुत अच्छा वोटिंग हुआ है। लगभग बासठ परसेंट सामने उम्मीदवार ना होने के बावजूद बासठ परसेंट वोटिंग अच्छा है। तो क्या एक आंकड़ा आपको जीत का लग रहा है,
देखिए, आंकड़ा तो अब चार तारीख को सामने आएगा, लेकिन फिर भी फिर भी जो मत पड़े हैं उससे ये बात सही है कि पहले से ज़्यादा मतों से जीतेंगे।
अंदाज क्या है?
पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को लगभग दस लाख छियालीस हज़ार वोट मिले थे और मुझे पूरा भरोसा है कि हमारे नेतृत्व ने जो मार्गदर्शन दिया, हमारे कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत की और सबसे ज़्यादा हमारे Indore की देवतुल्य जनता ने जो आशीर्वाद दिया, यह आंकड़ा दस लाख छियालीस हज़ार से बढ़ेगा।
ऐसा माना जा रहा है कि नोटा, चूँकि Congress का उम्मीदवार नोटा हो गया था बाद में, तो ऐसा माना जा रहा है कि दो एक लाख वोट अगर नोटा को मिल जाएं तो भी तेरह लाख के करीब वोट बचते हैं और जो एक उम्मीदवार जो उसमें आपके बाद वाला जो उम्मीदवार रहेगा उसको दस बीस हज़ार वोट भी मिल गए तो आप लगभग बारह लाख अस्सी हज़ार, बारह लाख नब्बे हज़ार वोट से जीतना चाहिए, ऐसा राजनीतिक विश्लेषकों का अनुमान है।
देखिए, जीत माननीय प्रधानमंत्री जी की नीतियों की है। ये हमारे नेतृत्व के जो मार्गदर्शक हैं, जिन्होंने मतलब बिल्कुल
नहीं, वो तो 544 सीटों पर ही जीत माननीय प्रधानमंत्री जी की होगी और हार भी माननीय प्रधानमंत्री जी की होगी, क्योंकि जब आप ये कहते हो कि जीत उनकी है तो हार भी फिर उनकी है।
नहीं नहीं, Indore इन, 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 Indore में तो जिस प्रकार से पिछले कई वर्षों से काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में और देश में हुआ है, तो ये उसकी जीत है और कार्यकर्ताओं की मेहनत और हमारा नेतृत्व का मार्गदर्शन।
ये अचानक उम्मीदवार का नाम वापसी लेना, और मैंने स्टेटमेंट आपका पढ़ा कि आपने कहा आपको तो मालूम ही नहीं पड़ा, आप तो प्रचार कर रहे थे और अचानक एक सभा में कहा कि आपके सामने वाला उम्मीदवार हट गया है, तो कैसा लगा आपको? दो प्रतिक्रिया हो सकती है, या तो आपको ये लगा कि बहुत अच्छा हुआ एक उम्मीदवार हट गया, या एक ये प्रतिक्रिया हो सकती है कि भाई मैं तो वैसे ही जीत रहा था, इसको हटाने की ज़रूरत क्या थी, और कम से कम मैं जो जीतता तो ये कहा जाता कि इतने व्यक्ति, इस व्यक्ति को हराकर इतने वोट से शायद आपकी जीत कम हो, कमज़ोर हो गई। आपकी प्रतिक्रिया क्या है, ईमानदार प्रतिक्रिया क्या है?
देखिए, मुझे पार्टी ने चुनाव लड़ने के लिए कहा और उन्होंने संगठन ने कार्यक्रम बनाया। मैं इस पहले दिन से लेके मतदान तक जो पार्टी ने तय किया मेरे लिए, मैं वो कर रहा था और संगठन को जो बेहतर लगा पार्टी में उन्होंने संगठन ने किया। और मुझे लगता है कि जो भी माननीय प्रधानमंत्री जी की नीतियों में हमारे भारतीय जनता पार्टी के आइडियोलॉजी में सहमत है, अगर वो भारतीय जनता पार्टी आते हैं तो उसका स्वागत है।
नहीं, ये तो एक आपका औपचारिक बयान, पर आपके अंदर एक प्रतिक्रिया तो आई होगी नहीं, उम्मीदवार हटते से ही, उम्मीदवार हटते से ही आपको कैसा लगा एक उम्मीदवार के तौर पर?
नहीं, शुरुआती दौर में तो आश्चर्य लगता ही है कि एक इतनी बड़ी पार्टी का उम्मीदवार लग, लेकिन जिस प्रकार के हालात Congress में उन्होंने जो बयान दिए और उन्होंने जो बताया, एक स्थिति या परिस्थिति जो बनी Congress में, अंततः वो उस वातावरण से बाहर निकल के आए, तो ये Congress की स्थिति या परिस्थिति के कारण ही ऐसा हुआ।
नहीं, आपको प्रसन्नता हुई होगी कि चलिए एक कांटा रहा का हट गया, एक कांटा रहा का था चुनाव में वो हट गया।
नहीं, हमारा परिवार हमारा परिवार बढ़ता है, बिल्कुल हमारा परिवार बढ़ता है तो मुझे प्रसन्नता तो होगी।
नहीं, मैं परिवार बनने की बात नहीं कर रहा, मैं एक उम्मीदवार आपके सामने से हट गया और एक मैदान साफ हो गया।
नहीं नहीं, निश्चित निश्चित तौर पे अगर Congress के ऐसी हालातों से अगर कुछ छोड़ के आता है तो वो प्रसन्नता होगी सही।
अब सवाल ये भी है कि लोग कह रहे हैं कि और चर्चा है कि इस बार Shankar Lalwani जी का मंत्री पद के लिए दावेदार बहुत ऊंचा है, क्योंकि अनुभवी भी हैं और पूरे सिंधी समाज से देश में आप एकमात्र उम्मीदवार हैं, तो मोदी मंत्रिमंडल में आपको स्थान मिल सकता है, क्योंकि मोदी जी की सरकार बनना लगभग तय है।
नहीं, सरकार मोदी जी की बन रही है, इसमें कोई दो मत नहीं है। और दूसरा ये है कि हम पार्टी जाति धर्म के आधार पर काम नहीं करती। मैं एक पार्टी का छोटा सा कार्यकर्ता हूँ। मुझे संगठन ने, पार्टी ने, मोदी जी ने चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार बनाया, मैं चुनाव लड़ा। आगे की व्यवस्था, आगे का काम क्या होगा वो पार्टी तय करती है और सरकार तय करती है।
मैं इससे सहमत नहीं हूँ कि पार्टी जाति धर्म के आधार पर काम नहीं करती। आपकी पार्टी जाति के आधार पर टिकट देती है, धर्म के आधार पर वोट मांगती है। प्रधानमंत्री जी के भाषण है जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं मुसलमानों को आरक्षण नहीं लेने दूंगा,
नहीं देखो, नहीं वो उनको उन्होंने स्पष्ट कहा है कि किस प्रकार हम चाहते हैं अल्पसंख्यक बेहतर हो, वो उनकी बेहतर उन्होंने स्पष्टीकरण भी दिया।
लेकिन उन्होंने कहा कि धर्म के नाम पर आरक्षण नहीं लेने दूंगा, नहीं लेने दूंगा, नहीं लेने दूंगा।
उन्होंने देखिए, कोई भी आरक्षण, हम शुरू से इस बात के हैं कि इकोनॉमी बैक जो बैकवर्ड लोग हैं उनको प्रमोशन होना चाहिए, और धर्म के आधार पर उन्होंने फिर बाद में कहा कि हम चाहते हैं कि हमारे अल्पसंख्यक भाई बहन भी आगे बढ़ें, और उन्होंने जो पढ़े लिखे अल्पसंख्यक उनसे आह्वान किया क्यों इतने पिछड़े हैं, उनको आगे बढ़ना चाहिए। वो भी चाहते हैं कि उन्होंने एक मंत्र दिया है, सबका साथ सबका विकास, उसी मंत्र पे आगे चल रहे हैं।
तो इस बार संभावना है आपकी मंत्री बनने की। चलिए, सिंधी होने के नाते ना सही है, आप अनुभवी हैं, युवा हैं, इंजीनियर हैं।
नहीं देखिए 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 एक बात सुनो, देखिए एक बात सुनो, मैं शुरू से मेरे जो पार्टी कार्यकर्ता रूप में जो जो जवाबदारी मिली वो करी है। मुझे जवाबदारी मिली थी चुनाव लड़ने की, वो चुनाव लड़ा है। आने वाले समय में ये पार्टी को और सरकार को तय करना है।
आपने जैसे ही चुनाव खत्म हुआ, आप दूसरे दिन ही आचार संहिता होने के बावजूद आप खंडवा रोड की तरफ गए और आपने वहाँ का काम देखा, जो टनल बन रही थी उसको देखा। और ये ठीक है कि आपका सांसद बनना लगभग तय है, लगभग क्या तय ही है, पर बावजूद आपने एक दिन का भी आराम नहीं किया और आप शहर के विकास को लेकर आप इतने चले गए, इसके पीछे क्या?
देखिए, अभी तक तो अभी जो हमारा संसदीय जो कार्यकाल है वो अभी है, मेरा चल रहा है, नया जब होगा तब होगा।
वो चार जून के बाद आएगा,
बिल्कुल। तो इस कार्यकाल में हम दो महीने चुनाव के कारण जो हमारे शहर के आसपास जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, मैं लगातार बैठक ले रहा हूँ। अभी रेलवे की भी ली थी, चूँकि आचार संहिता लगी है तो हो सकता है अधिकारियों से सीधे नहीं बात करें, लेकिन शहर के विकास के लिए जो जो आवश्यक है वो हम कर रहे हैं। ब्रिजों के काम चल रहे हैं, उसकी समीक्षा हो रही, कहाँ समस्या रही वो रही। देखिए, आने वाले समय में मुख्यतः सी एस को लेकर हम चिंतित हैं, और सी एस को लेकर जिस प्रकार की Indore से उज्जैन हम बहुत सारे काम कर रहे हैं, उसी प्रकार आने वाले समय में जो Indore आएगा वो ओंकारेश्वर भी जाएगा। तो हम चाह रहे थे कि इस ओंकारेश्वर पूरे बिल्कुल Indore ओंकारेश्वर, तो ये जो ओंकारेश्वर है जो काम चल रहा है वो समय सीमा पे एक डेढ़ साल में पूरा हो जाए, उसको लेकर चिंता थी और उसी कारण गया था।
वो एक पूरा ट्रायंगुलर बनेगा, उज्जैन, Indore, ओंकारेश्वर।
और मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले डेढ़ साल में Indore से ओंकारेश्वर हम एक घंटे में पहुँचेंगे।
ये जो चुनाव के बाद मोदी जी भी बार बार कह रहे हैं कि उन्हें दो हज़ार सैंतालीस का भारत बनाना है और दो हज़ार सैंतालीस के लिए यानी अगले तेईस चौबीस वर्षों के लिए एक प्रोजेक्ट, एक ड्रीम उनको बनाना है और वो उसके लिए पूरी एक कार्य योजना बना रहे हैं। ये उन्होंने चुनाव की घोषणा के पहले ही कह दिया था कि मैं दो हज़ार सैंतालीस के लिए अब बनाऊंगा और एक बड़े सम्मेलन में भी उन्होंने आईएएस और आईपीएस के बीच में ये कहा कि अभी सौ दिन तो मेरे पास समय नहीं है, मैं चुनाव में लगूंगा, लेकिन सौ दिन बाद के लिए तैयार रहिए और प्रोजेक्ट्स बना लीजिए, क्या काम करना है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये कॉन्फिडेंस झलकाता है प्रधानमंत्री का। तो क्या आपने भी दो हज़ार सैंतालीस दो हज़ार पचास के लिए योजनाएं बनाना शुरू कर दी है?
देखिए, हमने जो मास्टर प्लान है उस मास्टर प्लान को पिछले एक वर्ष से मैंने सरकार को लिखा था, जो दस वर्ष के लिए बनने वाला था, वो हमने कहा कि दो हज़ार सैंतालीस तक का मास्टर प्लान बनना चाहिए। तो उस सरकार उसमें सहमत हुई थी उस समय और उन्होंने उसी हिसाब से मास्टर प्लान बनाने की तैयारी की थी। मास्टर प्लान हमारा प्रोसेस में वो मास्टर प्लान एक गाइडलाइन के रूप में रहेगा कि शहर कैसे विकास होगा, आने वाले पचास साल में शहर कहाँ जाएगा, उसको लेकर हमारे जो दुनिया के सबसे बेस्ट प्लानर है मिस्टर पेट्रो, उनकी पूरी टीम Indore में पाँच दिन थी। उन्होंने पूरा Indore के आने वाले पचास साल में किस प्रकार से प्रोग्रेस होगी उसका डिटेल दिया है। उस प्रोजेक्ट, उस रिपोर्ट के आधार पर हम आने वाले समय में शहर कहाँ बढ़ेगा, कैसे बढ़ेगा, उस पर तैयारी कर रहे हैं।
आप तो नगर निगम में भी रहे हैं, नगर निगम के पार्षद रहे हैं, सभापति रहे हैं और जनकार्य समिति जैसा सवाल आपने संभाला। लेकिन जिस तरह का घोटाला नगर निगम में सामने आ रहा है और कई सालों का घोटाला सामने आ रहा है, तो ये भाजपा के महापौर लोग क्या कर रहे थे? भाजपा के कार्यकाल के सारे घोटाले हैं ड्रेनेज लगाने के लिए।
देखिए, देखो
और सबसे बड़ी बात यह है कि इस घोटाले में एक तरफ तो आप हिंदुत्व का नारा लगाते हैं, जय श्री राम का नारा लगाते हैं, और इस घोटाले में जो ठेकेदार, दागी ठेकेदार सामने आ रहे हैं वो एक वर्ग विशेष के हैं।
देखिए दो बातें, एक तो कॉन्ट्रैक्टर तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता है, उसमें धर्म के आधार पर रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, तो जो रजिस्ट्रेशन हुआ वो तो ऑनलाइन हुआ है, पहली बात। दूसरी बात ये कि जो प्रशासनिक स्वीकृति और काम का एग्जीक्यूशन रहता है वो अधिकारी वर्ग और कर्मचारी करता है। प्रशासनिक जो स्वीकृति रहती है वो एमआईसी देती है या महापौर देते हैं। मेरा मानना जो एग्जीक्यूशन वाला पार्ट है वो प्रशासनिक स्तर पर रहता है, वो अधिकारी को देखना पड़ता है। अगर वहाँ कोई चूक हुई है, अब पूरा सिस्टम जो सुधारने की बात चल रही है, मुझे लगता है आने वाले समय में जब सिस्टम सुधर जाएगा तो इस प्रकार।
पर महापौर की जिम्मेदारी निरीक्षण की तो है, सुपरविजन की तो है, एक सतर्कता।
देखिए, अंडर ड्रेनेज के अंदर जो काम चल रहा है, क्या काम चल रहा है, कितना काम चल रहा है, ये तो
नहीं नहीं काम ही नहीं हो रहा साहब, फर्जी फाइल लगा के पेमेंट लिए गए हैं।
तो ये देखो रोड वोड तो दिखता है कि रोड ये बन रहा है तो ठीक है। अब
ये फर्जी बिल लगा के, फर्जी आपने काम ही नहीं किया, एक फर्जी फाइल तैयार करी अगर कितनी सड़ान है नगर निगम के सिस्टम में, चूंकि आप अनुभवी पार्षद इसलिए कह रहा हूँ।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, ये जो आपने कहा है उसको लेके अब जो माननीय महापौर जी ने जो कहा है कि आने वाले समय में इस सिस्टम को कैसे सुधारें कि भविष्य में इस प्रकार का नहीं हो, चूँकि ये वर्षों बाद पकड़ में आया, पकड़ में आया तो अब उसकी इंक्वायरी हो रही, इंक्वायरी होगी, उसमें सुझाव भी आएंगे कि किस प्रकार सिस्टम को सुधारा जाए, आने वाले समय में सिस्टम भी सुधरेगा।
शिवराज जी तो खैर आपको ओवर ब्रिजमैन कहते ही थे, ब्रिजमैन कहते ही थे, लेकिन पश्चिम क्षेत्र में अब तो बहुत सारे ओवरब्रिज भी बन रहे हैं। आपने विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष रहते हुए आप दो दो बार विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं, बहुत सारे ब्रिज आपने उनकी स्वीकृति दी और बहुत सारे ब्रिज इस शहर में जो है उसका श्रेय निश्चित रूप से Shankar Lalwani को है। लेकिन जो चंदन नगर का इलाका है और जिसको हम कहते हैं कि पश्चिमी जो रिंग रोड पूरी होनी चाहिए, जो पूरा सर्कल है रिंग रोड का, वो क्यों पूरा नहीं हो पाता?
उसमें जो चंदन नगर वाला पार्ट है उसमें दो बार स्टडी हुई थी और उसमें कुछ तकनीकी बिंदु ऐसे थे जो शासन स्तर पे भी होना थे और हमारे लोकल भी इन हाउस भी हमें तैयारी करनी थी। हमने दोनों प्रपोजल बनाए हैं और वो प्रोसेस में है और ये हमारा सौभाग्य है कि आदरणीय कैलाश विजयवर्गीय जी इस विभाग के मंत्री हैं। अभी चुनाव के पहले उनसे भी चर्चा हुई है। मुझे लगता है आने वाले समय में ये रिंग पूरी होगी। उसमें दो ऑप्शन है, या तो रोड यहाँ बनाए, इसी पर रोड बनाए, और रोड अगर बनाते हैं, या दूसरा ऑप्शन ये है कि एलिवेटेड ब्रिज बना दे, पिलर देके, ताकि थ्रू ट्रैफिक हो जाए। तो मुझे लगा दोनों चीज़ को लेकर सरकार के पास ऑप्शन है और हमने दोनों में सर्वे करा के रिपोर्ट दी है। जब मैं आईडी में था तब भी कराई थी। अब आने वाले समय में चुनाव चूँकि थे, चुनाव के बाद अब इस पर कार्रवाई होगी।
नहीं, ये कहा जाता है कि भाई चूँकि बहुत बहुत सारी अल्पसंख्यक बस्तियां हैं वहाँ पर और भारतीय जनता पार्टी सरकार की इतनी हिम्मत नहीं है कि अल्पसंख्यक बस्तियों को हटा दे, क्योंकि बहुत सारे मकान टूटेंगे, बहुत सारे मकान उसकी जद में आएंगे। हिंदुओं की बस्तियां जहाँ होती हैं वहाँ तो आपकी दादागिरी चल जाती है, आपका बुलडोज़र चल जाता है, लेकिन अल्पसंख्यक बस्तियों का आते ही थोड़ा सा आपके हाथ पाँव फूल जाते हैं।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, विकास में किसी जाति धर्म को नहीं देखा जाता, विकास विकास ही होता है। और मुझे पूरा विश्वास है कि जो दो ऑप्शन तैयार हुए हैं उसमें सरकार जल्दी निर्णय लेगी और उसमें एग्जीक्यूशन कमेटी भी बन जाएगी कि कौन करेगा, आईडीए करेगा या नगर निगम करेगा, ये भी तय हो जाएगा आने वाले समय में।
एक विचार ये चल रहा है कि अहिल्या नगरी बनाई जाए एयरपोर्ट रोड पर, उज्जैन नया या शहर बसाया जाए और उज्जैन तक जाना बहुत सुगम हो और सिंहस्थ 2028 को ध्यान में रखकर आईडीए उसको लेके करें।
नया शहर बसाया जाए,
चूँकि आप आईडीए में कई लंबे समय तक रहे हैं, क्या ये वर्थफुल होगा?
देखिए, शहर जिस प्रकार से बढ़ रहा है और एक नया शहर में पूरी प्लानिंग के साथ अगर वो बसता है तो देखिए आज क्या हो रहा है, शहर जिस प्रकार से पिछले वर्षों Congress के राज में बढ़ा, ये देखा नहीं गया कि जहाँ कमर्शियल है तो कमर्शियल है, वहाँ स्कूल दूर है, बच्चे एक कोने से लेके दूसरे कोने तक जा रहे हैं, हॉस्पिटल अलग जगह है, ऑफिसेस अलग है, कमर्शियल स्पेस अलग है। जब एक समग्र विकास होता है तो उसमें वहाँ हॉस्पिटल की भी प्रोविज़न होता है, वहाँ स्कूल का भी प्रोविज़न होता है, प्ले ग्राउंड का होता है, थिएटर का होता है, मॉल का होता है, हर सुविधा एक ही जगह रहती है। तो ताकि जो ट्रैफिक के जो मूवमेंट रहते हैं एक जगह से दूसरे जगह वो नहीं होते। तो ये जो नया क्षेत्र जब बसेगा तो उसमें इन सब बातों का ध्यान में रखेंगे कि ताकि शहर प्रॉपर विकसित हो सके और एक नया क्षेत्र, नई, नया छोटा शहर बन सके।
लेकिन अभी तो जो आप लोगों के पुल बने बाईपास पे, बोगदे जो बने, वो इतने छोटे और मतलब कहना चाहिए नॉन इंजीनियरिंग हैं वो, कि उसमें रोज़ जाम लगता है। अगर मैं जिस ऑफिस में हम आपका इंटरव्यू कर रहे हैं उस ऑफिस से थोड़ी दूर पे हम जाएं, जो बोगदे बने हुए हैं, इसमें जब स्कूल चलते हैं, स्कूलों की बस आती है दोपहर में दो ढाई बजे के आसपास, तो शाम के समय जब शादियों का सीज़न होता है तब इतना ज़बरदस्त ट्रैफिक जाम होता है। इसके लिए क्या योजना है? ये बड़ी समस्या है ट्रैफिक Indore की।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन ये मैं फिर बता दूं कि ये जो योजना बनी थी उस समय कमलनाथ जी पीडब्ल्यूडी मंत्री थे सेंट्रल में, केंद्र में, सड़क परिवहन मंत्री, सॉरी सड़क परिवहन मंत्री, और उस समय ये योजना बनी थी।
सड़क परिवहन मंत्री थे।
लेकिन उस समय ये तकनीकी बिंदु उनके विभाग ने भी नहीं, अधिकारियों भी नहीं देखा। ये बनने के बाद सबके सामने आया। हमने इसमें तीन चार परिवर्तन किए हैं और पहला परिवर्तन ये किया कि जहाँ सर्विस रोड नहीं है वहाँ सर्विस रोड केंद्र सरकार ने पैसा दिया है नगर निगम को, और नगर निगम ने काम शुरू करा है और सर्विस रोड बन रहा है। इस सर्विस रोड को हम चौड़ा भी कर रहे हैं, उसके लिए शासन स्तर पर काम चल रहा है। जैसे ही चौड़ा हो जाएगा तो ये आपका टू लेन सर्विस रोड ही काम करेगा, पहली बात। दूसरी बात, जो बोगदो वाली आपने बात कही उसको लेके नेशनल हाईवे ने पिछले दो साल पहले ही माननीय मंत्री जी ने पांच ब्रिज इस बाईपास पे सेंक्शन किए और पांचों ब्रिज का काम चालू है। आने वाले एक साल में पहला राहुल सर्कल पर काम तेजी से चल रहा है, आने वाले दो तीन महीने में शुरू पूरा हो जाएगा। उसके आगे करें तो राला मंडल पर, राला मंडल में भी काम तेजी से चल रहा है। तीसरी बात करें तो लाभ गंगा जो ये जो एम आर टेन का जंक्शन है वहाँ पर जो मॉल बना हुआ है तीसरा वहाँ, चौथा उसके आगे जो झलारिया है वहाँ बन रहा है, पांचवा अर्जुन बड़ौदा में बन रहा है। तो जब ये पांच ब्रिज बन जाएंगे तब ये बाईपास का यातायात सुधर जाएगा। और मुझे बताते खुशी है कि जो एम आर टेन पे जो ब्रिज बन रहा है वो थ्री लेयर का बन रहा है, ताकि भोपाल में जो लोग जाने वाले हैं या देवास की तरफ जाने वाले वो एक लेयर में जाएँ। जिनको यहीं से एक रोड निकल रहा है जो कि बैतूल और हरदा और नागपुर जाएगा वो अंडरग्राउंड होते हुए जाएंगे, और जिनको थ्रू जाना है उनके लिए भी ब्रिज बन रहा है। तो ये थ्री लेयर Madhya Pradesh का सबसे बड़ा थ्री लेयर ब्रिज यहाँ बन रहा है। ये तभी संभव हुआ कि मोदी जी की सरकार थी, Congress की सरकार के कारण हम इतना भुगत रहे हैं।
हालांकि ये ठीक है कि आप सांसद हैं और सांसद बनने वाले हैं, जाने वाले हैं, दो बार आपका कार्यकाल हो जाएगा, लेकिन फिर भी मेरा एक सवाल शहर से जुड़ा हुआ है आपको, क्योंकि आप शहर की पाँचों छः सीटों से आपको बहुत बड़ा बहुमत मिलता है। इस समय शहर में जिस इलाके में भी आप जाएंगे खुदा ही खुदा मिलता है। ऐसा लगता है यहाँ भी खुदा है, वहाँ भी खुदा है, जिधर देखो उधर खुदा ही खुदा है।
और ये जो नगर निगम का कार्यप्रणाली है कि खोद के छोड़ देते हैं। आप जिस मोहल्ले में रहते हैं साकेत नगर में, और आपके घर अगर मैं जाना चाहूँ तो वो जो खुदाई चल रही है वो डेढ़ दो साल से चल रही है, वो कभी ठीक नहीं हो पाती। ये कब ठीक होगा? ये खुदा खुदा कब हमको दिखेगा?
देखिए, दो काम चल रहे हैं अमृत योजना के अंतर्गत। एक चल रहा है हमारा पानी का और एक चल रहा है ड्रेनेज का। और मुझे लगता है ये अमृत योजना का जैसे काम पूरा होगा, उसी में कॉन्ट्रैक्टर को खुदाई के बाद रोड बनाने की कंपल्सन करा हुआ है। कहीं कहीं उन्होंने पूरा बना दिया है। जहाँ जंक्शन है, जहाँ पाइप मिलने वाले हैं, उनका चैम्बर बनने वाला है।
वो आपका वाला चौराहा है ही,
जी बिल्कुल, वो हो गया, दो कुछ दिन पहले ही पूरा हो गया।
वहाँ पे भी जो है वो
वो एक्चुअली उन्होंने क्या हुआ था, वो चौराहे पे काम हो गया था, चैम्बर बन गया था, और जिस दिन चैम्बर बना था दूसरे दिन वहाँ से ट्रक निकल गया था, तो वो चैम्बर टूट गया। फिर ये दूसरा चैम्बर बनाया, अब वो ठीक है, ठीक हो गया। कहीं कहीं ऐसी समस्या आती है, लेकिन उनके ध्यान में आया तो उन्होंने ठीक करा। पर मेरा ऐसा मानना है कि ये थोड़े समय के लिए, खास करके ब्रिजेस शहर में बन रहे हैं। अब आज़ादी के बाद पहली बार शहर में आज तक इतने ब्रिज नहीं बने, 21 ब्रिज बन रहे हैं। आप कल्पना कीजिए पूरे शहर में 21 ब्रिज बनेंगे तो ये बात सही है कि खुदा हुआ दिखेगा, एक काम दिखेगा, लेकिन आने वाले दो साल में आप देखेंगे कि Indore बहुत बेहतर स्थिति में, ट्रैफिक में भी, ब्रिजेस में भी और खुदाई में भी।
मेट्रो ट्रेन का अगर हम जिक्र करें, बड़ा शोर मचा, मेट्रो ट्रेन आ रही आ रही, चुनाव के पहले, विधानसभा चुनाव के पहले, चूंकि आपको पॉलिटिकल फ़ायदा लेना था शिवराज जी को और गवर्नमेंट को, तो चला भी थी थोड़ी देर तक, दूर तक ट्रायल रन था, वो एक पॉलिटिकल ड्रामा था कि ताकि वो, हाँ लेना ही था, तो चुनाव के पहले जानबूझ के इसको लिए किया गया।
वो ट्रायल रन था। नहीं नहीं, वो ट्रायल रन लेना ही था, तो अब को, कोई नहीं चुना, वैसे वैसे भी वैसे भी ट्रायल रन था।
नहीं ठीक है, मैं समझता हूँ, नहीं राजनीतिक दलों को ऐसा करना भी चाहिए क्योंकि फ़ायदा हर राजनीतिक दल चाहता है कि उसे उसका जो भी वो कर रहा है वो वोट में तब्दील हो, ये पॉलिटिकल सिस्टम की मजबूरी है, वो उसमें मुझे एतराज़ नहीं।
नहीं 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 नहीं, ऐसा
लेकिन मेरा ये कहना है कि आप तो इंजीनियर हैं और आप तो शहरी विकास के विशेषज्ञ भी हैं। शहरी विकास में आप जो संसदीय कार्य मंत्री मंत्रालय बनते हो उसमें भी आप इसी मंत्रालय के सदस्य हैं।
कमेटी में
क्या Indore में वास्तव में मेट्रो ट्रेन की ज़रूरत है और क्या Indore की मेट्रो ट्रेन सर्वाइव कर पाएगी, खर्चा भी निकाल पाएगी अपने बिजली का बिल का भी?
आने वाले समय में जिस प्रकार से हमारे शहर में वाहन की संख्या बढ़ रही है, Indore एक ऐसा शहर है कि जिसकी पॉपुलेशन जितनी है उतनी वाहन है। तो ये हम कितनी भी सड़क चौड़ी कर दें, कितने भी ब्रिज बना दें, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी वाहनों की संख्या बढ़ेगी। जब तक हम लोगों को पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन नहीं देंगे तब तक ये समस्या आएगी। आप मेट्रोपॉलिटन सिटी देखिए, वहाँ मेट्रो में किस प्रकार से ट्रा, ट्रैफिक है। हो सकता है शुरुआती दौर में कम रहता है, लेकिन आज बड़े शहरों में आप देखें कि मेट्रो फुल चल रही है।
Indore में आने वाले समय में हो सकता है शुरुआती दौर में कम चले, लेकिन आने वाले शुरुआती और हाँ बिल्कुल रहता ही, हर मेट्रो में रहता है।
शुरुआती दौर में घाटा रहेगा आपको लगता है,
आप किसी भी शहर की मेट्रो में देख लें, मैं तो इस मंत्रालय की समिति में मैं पूरी रिपोर्ट जब देखता हूँ, शुरुआती कुछ वर्षों में ये घाटा रहता है। धीरे धीरे जब उसकी कनेक्टिविटी मेट्रो लोगों के घर की मेट्रो तक होती है तो लोग मेट्रो में चढ़ते हैं और जाते हैं, और जब समय बचत होती है, ईंधन की बचत होती है और कंफर्ट मिलता है लोगों को, तो मेट्रो में जाना शुरू करेंगे। और मैं बता दूंगा कि मेट्रो शुरू होने के दो साल बाद ये मेट्रो फुल होके जाएगी।
पर ये कैसे होगा? बंगाली चौराहे वाला, कनाड़िया रोड वाला, कोठारी मार्केट वाला, राजवाड़ा वाला, ये जो इलाका है, नीचे से ले जाओगे, ऊपर से ले जाओगे, इन दुकानों का क्या करोगे? दुकानदार विस्थापित हो जाएंगे, उनको रोजगार कैसे दोगे? ये बड़ी चिंता का विषय है लोगों की नज़रों में।
नहीं देखिए, ज़्यादा विस्थापित नहीं होंगे, क्योंकि वो जो हाई कोर्ट के बाद में रीगल के पहले वो अंडरग्राउंड जा रही है, तो ये अंडरग्राउंड जाएगी, ये सीधे जाएगी बड़ा गणपति तक, तो ऐसा ज़्यादा विस्थापन नहीं है।
ये हमारा जो कनाड़िया रोड वाला व्यापारी हैं जो चिंतित हैं, वो उनका क्या होगा?
उनका उनका ज़्यादा एरिया नहीं जाएगा, उनके लिए बातचीत मेट्रो के वालों के साथ और अधिकारियों के साथ चल रही है। मुझे लगता है वो बैठ के हम हल कर देंगे और सुविधा बेहतर मिलेगी शहर को, ये मैं पूरा विश्वास दिलाता हूँ।
एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बहुत शिकायत की कि इस बार शंकर भैया ने हाथ नहीं खोला चुनाव के दौरान, खर्चा वर्चा नहीं किया, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, पार्टी में हमेशा जब हम चुनाव लड़ते हैं, पिछले कई वर्षों से आदरणीय ताई जी के चुनाव में लगातार मैं खुद भी रहता था। हमारे यहाँ व्यवस्था है, उम्मीदवार नहीं रहता है, हमारे यहाँ कम, एक समिति बनती है, कमेटी बनती है, उसमें उम्मीदवार भी रहता है जब रहता है। तो शुरुआती दौर में चूँकि हम गए भी थे और ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी। बाद में चूँकि मैं जनसंपर्क में चला गया था तो वो जो हमारा कमेटी का जाना था वो छूट गया था, लेकिन बाद में हम निकले करे, जो जो सहयोग मिलता गया पार्टी काम करती गई।
या इसलिए खर्चा कम हो गया कि उन्होंने कहा सामने कोई उम्मीदवार है नहीं, जीत सुनिश्चित है तो क्यों खर्चा करना।
नहीं, जो हम देखो बेसिकली जनसंपर्क है वो करना ही है, पेम्पलेट छापना है छापना ही है, नुक्कड़ सभाएं करना है करना ही है, बैठ के करना है करना है, तो जो आवश्यक है वो तो किया हमने। इस चुनाव में कोई भी इस बात की कमी नहीं रखी कि हमारे सामने कोई नहीं।
लेकिन कार्यकर्ताओं को थोड़ा सा निराशा हुई कि इस बार मज़ा नहीं आया चुनाव में। कार्यकर्ता ऐसा कह रहे थे कि वो मस्ती,
लेकिन उनको मज़ा आ गया जब उन्होंने मतदान कराया, और जो मतदान कम हुआ वो Congress के लोग नहीं निकले उतना, हमारे भारतीय जनता पार्टी का पूरा मतदान हुआ। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि पिछले बार से भारतीय जनता पार्टी को ज़्यादा वोट मिलेंगे।
हाँ तो मिलने ही है, मैदान खाली है।
नहीं नहीं, मैदान भरा था तो भी ज़्यादा मिलते, ये आप दावे के साथ, क्योंकि
आपको आपको जीत में कौन सी जीत में ज़्यादा मज़ा आता है? मैदान भरा रहता और आप जीतते, मैदान खाली और आप जीते।
देखो हम तो वैसे ही लड़े जैसे मैदान भरा रहता है उसी प्रकार से चुनाव लड़े, पूरी गंभीरता के साथ, और पहले दिन से जनसंपर्क करा, आखिरी दिन जनसंपर्क करा। हम कभी ढीले नहीं बैठे, हमारा कार्यकर्ता नहीं बैठा, हमारा नेतृत्व तो नहीं बैठा, वो चुनाव वैसे ही लड़ा।
Madhya Pradesh में कितनी सीटों का आप आकलन कर रहे हैं?
उनतीस ही उनतीस।
नहीं, ये तो कहने वाला बयान है।
नहीं देखना आप, मोदी जी की इसीलिए आ रहे
इस बार लोग कह रहे हैं कि मोदी जी का नाम का वो करंट नहीं है 2014 में था या 2019 में था।
बिल्कुल। नहीं नहीं, अरे मैं मैं जब ग्रामीण क्षेत्र में जाता हूँ, शहर में जाता हूँ, मोदी मोदी जिस प्रकार के नारे लगते हैं, आज भी युवा हो, महिला हो, बुजुर्ग हो, सब मोदी जी को।
राम मंदिर का सर,
बिल्कुल है।
उसका वो अंडर, वो अंडर वो अंडर करंट है राम मंदिर का।
जो 400 साल नहीं हो सका, बिल्कुल बहुत करंट है। जो 400, अरे Congress ही कहते हैं कि जो कोई नहीं कर पाया वो इन्होंने करके बताया।
शंकर भैया, ये जो भर्ती हुई है नई नई, बहुत सारे लोग आ गए, झगड़े भी हो रहे हैं। छिंदवाड़ा में मंच पे चढ़ने को लेकर खूब झगड़ा हुआ, दूसरे शहरों में भी झगड़े हो गए हैं। कई जगह ये भी विश्लेषण आ रहा है राजनीतिक विश्लेषकों का कि मतदान इसलिए कम हुआ क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का जो मूल कार्यकर्ता था, बूथ का कार्यकर्ता था, वो निराश होकर घर बैठ गया और इनसे तालमेल नहीं हो रहा था। नई जो भर्ती करी है ना आपने, कांग्रेसियों को बुला रहे हो आप, स्वागत कर रहे हो, पलक पावड़े बिछा के कर रहे हो, वो खुद आ रहे हैं।
हम हाँ, हाँ, हम नहीं बुला रहे प्रतीक जी, हम कभी नहीं बुलाते।
तो क्या
जो हमारी नीति के सहमत है, हमारी आइडियोलॉजी से सहमत है, वो आ रहे हैं, उनका स्वागत है। परिवार बड़ा हो रहा है और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है।
आप ये क्या आप क्या इन्होंने इन्होंने आपकी आइडियोलॉजी नहीं पढ़ी? इनसे अगर आप कोई पूछ लोगे ना कि दीनदयाल जी कौन थे, श्यामा प्रसाद जी कौन थे, तो बता नहीं पाएंगे।
देखो वो तो मोदी जी दे, देश के विकास में मोदी जी का मंत्र को लेके वो चल रहे हैं कि देश का विकास मोदी जी कर सकते हैं।
नहीं, पर आपका मूल कार्यकर्ता निराश नहीं है,
नहीं नहीं, वो तो और उनको लग रहा है कि सब हमारे परिवार में जुड़ रहे हैं, बड़े परिवार बड़ा हो रहा है।
तभी तभी झगड़ रहे हैं जगह जगह पे,
नहीं देखो, परिवार बड़ा होता है तो कुछ ऐसी झगड़े नहीं होते, बातचीत होती है।
तो झगड़े होते हैं।
अपना ही परिवार, अपने ही।
आपके घर में भी आठ, आपके घर में भी छः सात भाई झगड़े तो नहीं हुए कभी?
अरे देखिए, मतांतर की बात दूसरी है, लेकिन सब जब कोई विपत्ति आती है या कुछ ऐसा, सब खड़े हो जाते हैं, तो ये भी हमारे साथ खड़े हैं।
<laughs>
चुनाव में उन्होंने काम किया,
मूल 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 कार्यकर्ता के हितों की रक्षा कैसे होगी? आप बड़े वरिष्ठ नेता हैं, आप दो बार के सांसद हैं, विधायक हैं, पार्षद रहे हैं, कई बार विधायक तो नहीं रहे।
बिल्कुल होगा, बिल्कुल। पार्टी देखो, पार्टी के हर कार्यकर्ता के लिए काम है, हर कार्यकर्ता के लिए पार्टी के है, तो इसलिए हमारे यहाँ मूल मंत्र ये है कि पार्टी।
अच्छा, ये नए नई भर्ती हुई है, नए रंगरूट आए हैं, इनको संघ की विचारधारा, आपकी जो विचारधारा है, पार्टी विद द डिफरेंस, जो एक नारा दिया गया था कुशाभाऊ ठाकरे ने, चाल चरित्र और चेहरा।
हम्म।
अब ये पार्टी के जो लोग आए हैं इनको कुछ ट्रेनिंग व्रेनिंग देंगे आप? संघ वंग शिविर जैसे आपके यहाँ लगते हैं, आप लोग तो अभ्यास वर्ग में गए हुए हैं।
देखिए देखिए अभी तो हमारी हर बैठकों में आ रहे हैं और उनको अंतर लग रहा है, और वो खुद बोलते हैं कि वहाँ थे तो वहाँ तो जूतम फेंकती थी, यहाँ आपके यहाँ सिस्टम है, हर चीज़ सिस्टमेटिक होती है, बातचीत होती है, सबका अपना अपना दायरा है। उन्होंने रात दिन अंतर देखा है और उनको लग रहा है हाँ ये पार्टी विद डिफरेंस है, तो वो ढल रहे हैं हमारे। अब देखिए तुलसी भैया पहले आ गए, तुलसी भैया ऐसे हो गए, घुल मिल गए दूध में।
तुलसी बात कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी मेरी माँ है।
अरे मैं कह रहा हूँ ना कि जिस प्रकार घुल मिल गए, बिल्कुल वो एक हमारा लग रहा है कि वर्षों से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी देखी है, समझी है, उस प्रकार से उनका कार्य चल रहा है क्षेत्र में।
चलिए, बहुत धन्यवाद Shankar Lalwani जी आपका बहुत ही बेबाक बातचीत करने के लिए। और निश्चित रूप से ये तय है कि आप इस बार Madhya Pradesh में ही नहीं देश में जीत के सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं।
नहीं, हमने बनाया, Indore की जनता बना रही है।
मेरी आपको अग्रिम बधाइयाँ, शुभकामनाएं। और नोटा पे भी इतनी बड़ी मात्रा में वोट गिरेगा कि शायद देश में नोटा का भी रिकॉर्ड बन जाए, तो Indore का नाम तो होगा ही, भले ही एक नकारात्मक काम से हो और एक सकारात्मक काम से हो। शंकर भाई की एक बड़ी जीत निश्चित रूप से Indore का नाम इतिहास में दर्ज कर देगी। और जिस तरह से लोग जॉर्ज फर्नांडिस, रामविलास पासवान या पीवी नरसिम्हा राव को याद करते हैं, वैसे ही Shankar Lalwani को भी याद रखेंगे और याद करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए Digiana News. खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।
नमस्कार।